हेलो दोस्तों, Myntra पे इस टाइम सेल चल रहा है, उसी में से मैं कुछ प्रोडक्ट ऑर्डर करी थी और ये आ गया है। मैं सोची आप सबसे शेयर करती हूँ, आप सबके सामने अनबॉक्सिंग करके दिखाती हूँ कि इसमें मैं क्या मंगाई हूँ। और ये चीज़ें हमें काफ़ी सस्ती पड़ी, पैकेजिंग काफ़ी अच्छी है, देख के तो नहीं लग रहा कि अंदर की चीज़ें टूटी होंगी। कई बार हम जब ऑर्डर करते हैं चीज़ें तो गत्ते के ऊपर की क्वालिटी अच्छी नहीं होती, तो ऊपर से दबा हुआ पैकेट मिलता है और चीज़ें भी अंदर टूटी हुई निकलती हैं। तो यहाँ पे तो ऐसा कुछ अभी ऊपर से नज़र नहीं आ रहा है। पैकेट को मैं टेप इसको साइड से कट करती हूँ और देखती हूँ कि चीज़ें हमारी कैसी आई हुई हैं। यहाँ से टेप को करते हैं कट। अभी बॉक्स खोला नहीं, साइड के टेप को हटा लेते हैं इस तरीके से कुछ। और इतने छोटे से डिब्बे में इतना ढेर सारा कचरा भर के आया हुआ है, कतरन, कार्डबोर्ड के, पेपर के, तो चीज़ें इसमें क्या निकलेंगी। देख के शुरू में यही लगा ना। इसको रखते हैं साइड में कचड़े को और अपनी असली चीज़ को निकालते हैं जो हम ऑर्डर करे थे उसको। तो ये निकल गया ये जो हम ऑर्डर करे थे। यहाँ पे जो है boat का ईयरबड है और ये हमें काफ़ी सस्ता पड़ा। और बाकी ऐप पे जिस ऑनलाइन जब मंगाते हैं तो अलग-अलग उस पे रेट है। टेप यहाँ लगा हुआ है, टेप को हटाते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। और ये इंडिया का प्रोडक्ट है, क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी होती है। तो इंडियन लवर के लिए तो ये अगर ज़्यादा गाना वाना सुनते हैं, इस तरीके की चीज़ें ज़्यादा यूज़ करते हैं तो काफ़ी अच्छा हो जाने वाला है। कई लेडीज़ ज़्यादातर कान में लगाई होती हैं, वायर वाला किचन में काम करती हैं, तवे पे जाएगा जल जाएगा, बर्तन मांजते हैं हाथ में फंसेगा गिर जाएगा। तो ऐसे चीज़ें काफ़ी काम में आ जाने वाली हैं। ये जो है पच्चीस सौ में पड़ गया है। यहाँ पे प्राइस देखिए पच्चीस सौ है, पर हमें काफ़ी सस्ता पड़ा है। प्राइस अभी बताऊंगी। यहाँ चौबीस सौ रुपये मेंशन है, चौबीस सौ नब्बे रुपये नीचे। तो ये काफ़ी अच्छा हो जाने वाला है। जो है विदाउट एयर कंपनी का लोगो यहाँ पे बना हुआ है डिब्बे पे, और बाकी सारी चीज़ें मेंशन है इस पे। अब हम इसके टेप को हटाते हैं और अंदर की चीज़ें देखते हैं। यहाँ पे सारी चीज़ें इस तरीके से डिब्बे पे है। टेप को हटा लेते हैं, क्वालिटी कैसी निकलती है। बॉक्स को कुछ इस तरीके से खोलते हैं।
ये रहा यहाँ पे इसका बॉक्स अंदर अंदर की पैकेजिंग काफ़ी अच्छी है। तो मैं तो इसको बस ऐसे यहाँ पे देख सकते हैं। चीज़ें अंदर की सही निकली, टूटी वगैरह नहीं है। जो कचड़े का हिसाब था भर के भेजे हैं। पैकेजिंग यहाँ पे काफ़ी अच्छे से दिए गए हैं। ये फोम है, इस तरीके से कुछ बना हुआ है शेप में, जिससे इसके अंदर की डिब्बिया वगैरह सेप रही। यहाँ पे सहारा उसका वारंटी कार्ड वगैरह है, कुछ स्टिकर हैं यहाँ पे, इस तरीके के स्टिकर दिए गए हैं। वारंटी कार्ड भी है इसके साथ में। ये रहा कार्ड और उसकी सारी चीज़ें किस तरीके से हमें यूज़ करना है सारा इस पर एक छोटा सा बुक टाइप दिया गया है, इस पे है। और ये हमें काफ़ी सस्ता पड़ा, ऐसा नहीं है कि ये जो है प्राइस पच्चीस सौ है तो पच्चीस सौ में मुझे पड़ा, आठ सौ में सेल में पड़ गया है। उसके बाद इसमें डिब्बी में दिया गया है इसका चार्जर, वो भी निकाल लेते हैं, चेक कर लेते हैं। वैसे चार्जर के नाम पे तो सिर्फ वैसे ही देते हैं, कहाँ तक ये बोर्ड में पहुँच पाएगा, जहाँ भी हम रखेंगे बोर्ड से इसका वायर कितना जाएगा। थोड़े से कंपनी वाले इसका साइज़ बढ़ा देते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहता। बहुत सारे लोग मंगा रहे हैं पर बोलते नहीं हैं कि चार्जर जो तो दे रहे हैं उसके जो है साइज़ को बढ़ाना चाहिए। वो बोल देते हैं बस अच्छा है, अच्छा नहीं है, क्वालिटी हो अच्छी है इसकी पर साइज़ अच्छा नहीं है। तो साइज़ को बढ़ाएं तो ज़्यादा अच्छा होगा। हमें हमारे काम में नहीं आता है, काम में आता है हम जो मोबाइल में मोबाइल जिस वायर से चार्ज करते हैं वही काम में आता है, ये बेकार होता है। तो ये बेकार की चीज़ें अगर कंपनी वाले बना रहे हैं तो नहीं दे तो ज़्यादा अच्छा है। छोटा सा ईयर ड्रॉप या रबर कह सकते हैं, साइज़ के हिसाब से है, जिस हिसाब से कान हो उस हिसाब से रबड़ को लगा के सेट कर लेना है। चार दिया गया है इसमें, एक हमारे ईयरबड में लगा हुआ है तो वो लगा लेना है। साइज़ छोटा बड़ा होता है उस तरीके से लगा के हमें सेट कर लेना कौन सा लगेगा। उसके बाद निकाल लेते हैं अपने ईयरबड को। ये है इनकी डिब्बी, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, शाइनिंग काफ़ी अच्छी है। तो दो चार बार इधर उधर जेब में गया तो नहीं, पर टेबल वगैरह पे इधर उधर हम रखते हैं तो डिब्बिया पे स्क्रैच वगैरह आएगी। अभी तो बहुत अच्छे से शाइन कर रही है। डिब्बी की क्वालिटी जो है काफ़ी अच्छी है, देख सकते हैं आप। आवाज़ से ही पता चल जाएगा कितने अच्छे से बंद हो रही। थोड़ा सा हल्का सा खोलते हैं और प्रेस करेंगे हल्का सा देखिए, अंदर सारे चीज़ें अच्छी हैं। इसके जो है बाहर निकालते ही हमें इसको ऑन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हमारा ईयरबड जो है ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे निकाल रही हूँ। जो ईयरबड का ये डिब्बी है, केस जो चार्जिंग केस है, काफ़ी अच्छा लगा। साइड में इसके चार्ज के लिए दिया गया है। और ये क्वालिटी काफ़ी हल्की क्वालिटी है, नहीं कि आप चार छः घंटे लगाएँ तो कान में दर्द होने लगेगा या टाइट होने लगेगा। क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, हल्की है। यहाँ पे जो कंपनी का लोगो दिया गया है, क्वालिटी अच्छी है इसकी। लगा के कान में रखेंगे तो कान वगैरह में दर्द नहीं होगा, काफ़ी कंफर्टेबल है। ये चीज़ें भी अच्छी लगी। और केस तो इस तरीके से यहाँ पे देख सकते हैं, डिब्बी से बाहर आते ही ऑन है, हमें ऑन करने की ज़रूरत नहीं। तो अगर आप विदाउट जो है वायर के इस तरीके का यूज़ करते हैं, ज़्यादातर गाना वाना ऑन हो जाता है, ऑटोमेटिक सेंसर लगा हुआ है और माइक भी इसमें है।
तो ये ऑटोमेटिक।
इस तरीके की सारी क्वालिटी इसमें है और ये केस की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, लाइट वेट है। और इसकी एक क्वालिटी और भी है, इसको हम चार्ज करते हैं तो पाँच से छः घंटे चल जाएगा। उसके बाद मोबाइल वगैरह से ऑन करते हैं, किसी चीज़ से ऑन करके हम जब इसको कान में लगा के काम करते हैं, कहीं और दूर तक जाते हैं तो दस मीटर की दूरी तक हम इसको लगा के जा सकते हैं। तब तक आवाज़ अच्छी आती है। दस मीटर के बाद आवाज़ आती है पर बहुत साफ़ नहीं आएगी, उसमें खिड़की खिड़की झिरझिर झिरझिर सा कुछ साउंड क्लियर नहीं आएगा। तो दस मीटर तक हम इसको कनेक्ट करने के बाद घर में घूम सकते हैं, काम कर सकते हैं, मोबाइल वगैरह हो साइड में पड़े हो तो कोई बात नहीं है। और ये काफ़ी लाइट वेट है, इसका जो है क्वालिटी कान में लगाने पे दर्द नहीं होगा, है भी नहीं है। तो इसकी सारी चीज़ें काफ़ी अच्छी लगी और आवाज़ जो है, इसका साउंड जो है वो काफ़ी अच्छा है। तो अगर आप इस तरीके के चीज़ यूज़ करते हैं तो हमें तो लगता है इस प्राइस में ये काफ़ी हमारे लिए अच्छा हो जाने वाला है। मैं ऐसी चीज़ें ज़्यादातर यूज नहीं करती हूँ, कान में वगैरह में नहीं लगाती हूँ, पर मुझे अजीब सा लगता है, जैसे लगता है कान में खुजली हो रही है या पसीने जा रहे हो, तो पसीने वगैरह से बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। पर हाँ, पानी में लगा के नहीं निकलना है, पानी वगैरह में जाएगा तो ये ख़राब हो जाएगा।